गुड मॉर्निंग एवरीवन मैं Dikshit Joshi Navjyoti global public global school Putgaon शाखा से आज आपको कक्षा पाँच की पाँच की हिंदी rimjhim का पाठ सात, पाठ छः, चिट्ठी का सफ़र पढ़ाऊँगा। चलिए शुरू करते हैं चिट्ठी का सफ़र। अपनी दस बारह साल की ज़िंदगी में तुमने कुछ पत्र तो लिखे ही होंगे, वे पत्र अपने सही पते और समय पर किस तरह पहुँचे होंगे, यह बहुत सी बातों पर निर्भर करता है। जैसे कि चिट्ठी किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, संदेश पहुँचाने को की कितनी जल्दी है, तुम्हें पूरा और ठीक ठाक पता है कि नहीं, तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है कि नहीं। अब प्रश्न उठने की आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट क्या लगाया क्यों जाए, पूरे और ठीक पते से क्या मतलब है, ज़रूरत पड़ने पर संदेश की जल्दी, संदेश को जल्दी कैसे पहुँचाया जाए, स्थान बदलने से चिट्ठी को पहुँचाने का क्या असर पड़ता है। इनमें से कुछ सवालों के जवाब शायद तुम्हारे पास हो, खासकर तुम तुम में से उनके पास जो डाक टिकटें इकट्ठा करने का स्वभाव रखते हैं। इन सवालों, अब देखिए इसमें क्या है कि आप लोगों ने देखा ही होगा, पत्र लिखते हैं हम पहले से ही, हमारे सभी रिश्तेदार लोग, हमें, हमारे से बड़े बुज़ुर्ग लोगों ने पत्रों से ही अपना जो सम, संपर्क था वो जारी रखा, ठीक है। तो डाक टिकट लगाया जाता है। अब कहते हैं डाक टिकट क्या होता है? डाक टिकट कहते हैं जो डाक द्वारा लगाया गया टिकट होता है, ठीक है। इसके बारे में आगे पढ़ेंगे क्या है इसके बारे में। पूरा, पूरे और ठीक पते से क्या मतलब, अगर हम पूरा और ठीक पता नहीं लिखेंगे तो डाक कहाँ जाएगी, जा ही नहीं पाएगी ना जिसको हमें भेजना है, ठीक है। ज़रूरत पड़ने पर संदेश को जल्दी कैसे पहुँचाएंगे, क्या करेंगे उसके लिए हम स्पीड पोस्ट करेंगे, ठीक है। फिर है स्थान बदलने से किसी को के पहुँचने का क्या असर, अगर आपने किसी को चिट्ठी लिखी और स्थान बदल गया, अब वो तो कहीं और चले गए, लेकिन चिट्ठी गलत जगह पहुँच जाएगी, ठीक है। फिर जो है नीचे ये चिट्ठी दिख रही है ना आपको, ये ये पोर्शन में, तो क्या है इसके बारे में पढ़ते हैं। ये दोनों पत, पते किसी तरह से भिन्न है। गांधी जी को भेजे गए पत्र में पते की जगह पर लिखा है महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वर्धा। जब लिफाफे पर इमारत या संस्था से लेकर शहर तक का नाम लिखा हुआ है, पत्ते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की और बड़े है। छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब यह हुआ कि घर के नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव कस्बे शहर के जिस हिस्से में है उसका नाम, फिर गांव या शहर का नाम। शहर के नाम के बाद लिखे अंक को पिन कोड कहते हैं। हर जगह की एक पिन कोड दिया गया है। यह सोचने लायक बात है कि आखिर पिन कोड की ज़रूरत क्या है। हमारे देश में अनेक ऐसे कस्बे या शहर हैं जिनमें नाम एक जैसे पते के बाद पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान पर का पता चल लगाने में डाक डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी बांटे जा सकते हैं। पिन कोड की शुरुआत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना के नाम से की। जाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और उन्हें मिले किसी और पत्र पर पिन पिन कोड का इस्तेमाल नहीं किया गया था। फ़र्क सिर्फ़ पिन कोड का ही नहीं था। समय के साथ डाक सेवाओं में निरंतर बदलाव और विकास होता रहा है। पुराने ठीक है, इसके पहले पर समझ लेते हैं इसको। जो दोनों ही हमें ये दिखाए गए थे पत्र, ये गांधी जी को लिखे गए थे और उनको जहाँ भेजा था उसमें टिकट, उसमें क्या लिखा था, जहाँ हो वहाँ वर्धा, क्योंकि जिस टाइम पे गांधी जी को पत्र लिखे गए थे, जो उस टाइम पे गांधी जी की अनेक यात्राएँ होती थी, तो एक जगह नहीं रहते थे, बहुत जगह जाते रहते थे, उनका कोई पता नहीं था, ठीक है। लेकिन आज के हमें अगर कहीं भेजना है तो हमें पता तो लिखना ही पड़ेगा ना, वो तो बहुत बड़े वो थे, कौन थे, नेता थे। जबकि लिफाफे पर इमारत या संस्था से, ठीक है, तो क्या होता है, हमें जब भी हम लिफाफा लिखेंगे तो हमें क्या लिखना पड़ता है, पहले हमें अपने घर का नाम, जिसको भेजना है उसका घर का नाम, उसका पहले नाम, घर का नाम, फिर गली मोहल्ला, सेक्टर जहाँ भी वो रहता है, उसके बाद उसके ज़िले का नाम या तहसील का नाम, ठीक है, ज़िले का नाम, फिर उसके जिस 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 शहर मतलब जिस राज्य में रहता है उसका नाम, ठीक है, ज़िले का नाम लिखने के बाद उसका क्या लिखना पड़ेगा, हमें पिन कोड लिखना पड़ेगा, राज्य का पिन, सब पिन कोड इन कोड लिखने के बाद हमें तब जाएगा, ठीक है। अब वो कह रहा है कि पिन कोड की ज़रूरत क्या पड़ती है, आपको बताया इसने बहुत सारे अनेक कस्बे और शहर है जिनका क्या होता है, नाम एक जैसा, एक ही जैसा होता है, तो तब इसको छांटने के लिए काम आता है, ठीक है। पिन कोड की शुरुआत कब हुई थी, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को डाक तार विभाग ने की थी। किसने की थी, डाक तार विभाग ने। किस नाम से की थी, पोस्टल नंबर योजना के नाम से, ठीक है। फिर नीचे थोड़ा पढ़ लेते हैं ये पोर्शन, ठीक है, कौन सा पोर्शन पढ़ेंगे, ये वाला पोर्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है आपके जी की मतलब नॉलेज के लिए। पिन शब्द postal index number, postal index number का छोटा रूप है। पिन को पी आई एन लिखते हैं, pin postal index number code कहते हैं, ठीक है। किसी भी जगह का पिन कोड छः अंकों का होता है, हर अंक का एक खास स्थायी अंक होता है, ठीक है। आ, आ, सभी का कोड छः अंक का होगा, ठीक है। पिन कोड हमेशा छः अंक का होता है, ठीक है। उदाहरण के लिए एन सी ई आर टी का भेजे गए लिफाफे पर लिखा गया कोड, कितना कोड लिखा गया है इसमें देखिए, एक मिनट, इसको तो जूम करके दिखा देता हूँ, one one double zero one six, ठीक है, छः नंबर का है, ठीक है। फिर क्या लिखा देखिए पढ़ते हैं। इसमें पहले स्थान पर दिया गया अंक यह बताता है कि यह पिन कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या जम्मू कश्मीर का है, जो इसमें पहले नंबर पर दिया गया है। पहले नंबर पर क्या दिया गया है, इसमें लिखा है one one double zero one six, ठीक है। एक मिनट फिर से लिखते हैं, one one double zero one six, जिसमें पहले नंबर का कोड दे रखा है वन, यह क्या बताता है कि यह कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या जम्मू का है। अगले दो नंबर यानी दस तय करेगा, जो अगले का दो नंबर है दस, ठीक है ना।
जो दस नंबर ये क्या तय करेगा कि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के उप उपक्षेत्र दिल्ली का दस कहाँ का कोड है, दिल्ली का, ठीक है, दिल्ली का कोड है ये। ये दस दो, पहले नंबर के बाद जो आगे के दो नंबर होते हैं ये को ये बताता है कि कहाँ का मेन जगह कहाँ का है, दिल्ली का है, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है वो, अगले तीन अंक यानी one one double zero one six है ना, तो कह रहा है अगले जो तीन नंबर है ये क्या बताते हैं कि दिल्ली की कौन से डाकघर का क्या है, कौन से डाक घर का नंबर है, ठीक है। बस पहुँच जाएगा पोस्ट अपने आप, लेकिन अब वहाँ तक तो पहुँच गया, हमने पिन कोड लिखा है। अगर हमने पता उसमें नाम नहीं लिखेंगे और जगह एड्रेस नहीं लिखेंगे तो डाकघर में पड़ा रहेगा, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है देखो, अब तुम्हारा स्कूल जहाँ पर है इसके इलाके का पिन कोड पता करो या आपका एक्टिविटी उसके बाद, ठीक है। हम्म, ठीक हो गया। अब ये कह रहा है पिन कोड की जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी। आज के टाइम पे तो आपको नेट से सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन पहले के टाइम पे क्या होता है, डाकघरों में टेलीफोन डायरेक्टरी की तरह पिन कोड डायरेक्टरी भी होती है। तुम्हारे इलाके का पिन कोड तो तुम्हारे मोहल्ले में लगे लेटर बॉक्स पर ही लिखा होगा, ठीक है, लेटर बॉक्स में ही लिखा होता है। नेक्स्ट पढ़ेंगे, उसके बाद हमें एक ही चीज़ और दे रखी है, इसको पढ़ लेंगे, एक मिनट रुकिए, ठीक है। देखिए इसको पढ़ते हैं। टिकट संग्रह का शौक काफ़ी लोकप्रिय है। धीरे धीरे इसमें टिकट संग्रह के अलावा डाक से जुड़ी और बहुत सी चीज़ें शामिल हो गई है। इसको डाक का विज्ञान कहना गलत नहीं होगा। क्या तुम जानते हो इस विज्ञान को क्या नाम दिया गया होगा? पता करो, आपको पता करना है, ठीक है। उसके बाद पढ़ते हैं आगे, कहाँ पर थे हम, यहाँ यहाँ से पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत पुराने समय में कबूतरों के द्वारा संदेश भेजने भेजे जाते थे। जब संदेशवाहक कबूतर की बात हो रही है तो उन इंसानों की बात कैसे ना हो जो इस समय डाक पहुँचाने का काम करते हैं रहे। जब संसार जब संचार और परिवहन के बाद के साधन बेहद सीमित थे, तब बात हो रही थी उन हरकारों की जो पैदल ही आम आदमियों तक चिट्ठी पत्री पहुँचाने का काम करते रहे। राजा महाराजाओं के पास घुड़सवार हरकारे हुआ करते थे। हरकारों को न सिर्फ हर तरह की जगहों पर पहुँचना होता था, बल्कि डाक की रक्षा भी करनी होती थी। डाकू, लुटेरों या जंगली जानवरों की चपेट में आने का डर हमेशा बना रहता था। आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम व पहाड़ी इलाकों तक डाक पहुँचाने के लिए हरकारों पर निर्भर करती है। जम्मू कश्मीर के लद्दाख खंड में पदम जैसे कई जगह है जहाँ हरकारे डाक पहुँचाते हैं। आजकल तो संदेश भेजने के नए नए और तेज़ साधन आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। डाक बांटने में हवाई जहाज़, पानी के जहाज़ और जाने कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए जा, जा, जा रहे हैं। डाक विभाग भी पत्र, मनी ऑर्डर के साथ साथ ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुँचा रहे हैं। कबूतरों की उड़ान से लेकर हवाई डाक सेवाओं तक का सफ़र दिलचस्प करने का यह यह सोचने, यह सोचकर आश्चर्य होता है कि कबूतर जैसा पक्षी संदेशवाहक भी हो सकता है। कबूतर की कई प्रजातियाँ होती है और ये सभी संदेश लाने ले जाने का काम नहीं कर सकती। गिर गिरहबाज या हुमर वह प्रजाति है जिसे प्रशिक्षित करके डाक संदेश भेजने के काम लाया जाता है। आखिर कबूतर अपना रास्ता ढूंढ कैसे लेता है? उन प्रवासी पक्षियों के बारे में सोचो और पता करो कि वे कैसे सैकड़ों मील का रास्ता तय सही रास्ता और सही जगह तय कर पाते हैं। देखिए, फिर क्या कह रहा है, पहले के टाइम पे जो संदेश वाहक थे वो कबूतरों की बात कर रहे थे, कबूतर के द्वारा संदेश भेजते थे। और पहले के टाइम पे क्या होता जो डाक थे उनको, जो डाक है उसको, जो डाक है उसको घर घर तक पहुँचाने के लिए हरकारो बोलते हैं, लेकिन हम लोग क्या बोलते हैं, डाकिया बोलते हैं ना, तो उन लोगों का पोस्टमैन कहते हैं ना हम लोग पोस्टमैन, तो वो पहुँचाता था, ठीक है। उनको बहुत सारी दिक्कतें होती थी। क्या क्या दिक्कतें होती थी उनको, हैं आप बता सकते हो? डाकू, लुटेरे या जंगली जानवरों की चपेट में आने का हमेशा डर बना रहता था, ठीक है। दूर दूर जाना पड़ता था, बहुत कुछ दिक्कत आती थी उनको, ठीक है। तो फिर वो कह रहे हैं आजकल संदेश नए नए तरीके से भेजे जा रहे हैं, ठीक है, पता ही है आपको आजकल तो सब ऑनलाइन हो चुका है, लेकिन पहले के टाइम पे बहुत दिक्कत आती थी, ठीक है। उस टाइम पे कबूतरों की उड़ान से लेकर हवाई, पहले के टाइम पे कबूतरों को क्या किया जाता था, प्रशिक्षित किया जाता था। और ऐसा नहीं है कि सभी कबूतरों को, कौन से प्रजाति के के कबूतरों को किया जाता है, एक तो है गिरेबाज और दूसरा क्या है हुमर, ठीक है। इनको प्रशिक्षित किया जाता था, पहले इनको ट्रेनिंग दी जाती थी, उसके बाद इनको भेजा भेजा जाता था, ठीक है। फिर देखो इसको पढ़ते हैं हम। उड़ीसा पुलिस खास तौर पर हुमर कबूतरों का इस्तेमाल, हुमर कबूतरों का इस्तेमाल राज्य के कई दुर्गम इलाकों में संदेश पहुंचाने के लिए कर रही है। कानून व्यवस्था संकट और अन्य मौकों पर संदेश के लिए ये कबूतर बहुत ही उपयोगी साबित हुए। कबूतरों की संदेश सेवा बहुत सस्ती है और उन पर खास खर्च नहीं आता है। इन कबूतरों का जीवन पंद्रह से बीस साल होता है और आठ से दस साल तक वे बहुत अच्छा काम करते हैं। स्वास्थ्य कबूतर एक दिन में एक हज़ार किलोमीटर तक का सफ़र कर सकता है। यदि कोई महत्वपूर्ण संदेश पहुंचाना है तो दो कबूतरों को भेजा जाता है ताकि बाज के हमले जैसी अनहोनी स्थिति में भी दूसरा कबूतर संदेश पहुँचा दे। शायद और पढ़ के तुम एक ऐसे कबूतर की कहानी पढ़ना चाहोगे जो दूसरे विश्व युद्ध में संदेश पहुंचाता था। इस कबूतर की कहानी नेशनल बुक ट्रस्ट से अंग्रेजी में छपी है। किताब में दी गई किताब का नाम है ग्रे नेक, ठीक है। किताब का क्या नाम है? ग्रे ग्रे नेक, जो कि इस किताब के हीरो का भी नाम है। अगर तुम हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो क्यों ना नेशनल बुक ट्रस्ट को, नेशनल बुक ट्रस्ट को पत्र लिखो और इस किताब को हिंदी में भी छपा लो, छपा हिंदी में भी छापे। यह यह रहा उनका पता, Nehru Bhavan five institution area phase. देखिए इसमें आपको पूरा दे रखा है, पहले नेहरू भवन दिया है, ठीक है, five five institute area, area में फाइव नंबर में जाना है, फेज में ग्यारह, बसंत कुंज में जाना है, नई दिल्ली में जाना है, पिन कोड ये लिखा है, ठीक है। तो क्या था पहले के टाइम पे जो ये कबूतर लोग होते थे, उड़ीसा पुलिस इसका खास यूज़ करते थे। किसको, कौन सी जाति को, हुमर, हुमर नाम का कबूतर, ठीक है, हुमर, ठीक है ना, हुमर, हुमर जाति के कबूतर को बहुत इस्तेमाल करते थे। और अगर उन्हें ये कबूतर पंद्रह से बीस साल इनकी आयु होती थी, कितने से कितने साल, पंद्रह से बीस साल के होते तक का जिंदा रहते थे और आठ से दस साल तक का ये लोग काम करते थे। और अगर कोई महत्वपूर्ण खबर पहुँचानी होती थी तो दो कबूतर भेजे, भेजे जाते थे। क्यों भेजे, भेजे जाते थे दो कबूतर? ताकि एक कबूतर को अगर बाज ने अटैक भी कर दिया तो दूसरा सही सलामत पहुँच जाए, ठीक है। चलिए एक्सरसाइज देख लेंगे थोड़ा क्वेश्चन आंसर्स इस कवि इस पार्ट के। गांधी जी को सिर्फ उनके नाम और देश के नाम के सारे पत्र कैसे पहुँच गया होगा? मैंने आपको बताया था जो गांधी जी थे हमारे, गांधी जी जानते हो ना सब, पढ़ोगे आप इनके बारे में बहुत कुछ आगे, ठीक है। अभी तो बुक्स में इनके बारे में इतना कुछ दिया नहीं है, आपको आगे बहुत चीज़ समझ में आएगी। जो गांधी जी थे, इन्होंने जब देश की आज़ादी के लिए इन्होंने बहुत सारे असहयोग मतलब बहुत सारे आंदोलन करे, अहिंसावादी थे, तो ये अपने आंदोलन में बहुत दूर अलग अलग जाते थे, तो इनका कोई पता नहीं था कि कब कहाँ है। और पहले के टाइम पे फ़ोन और ये चीज़ें तो होती नहीं थी, ठीक है, समा मतलब बहुत कम, रेडियो में सुनाई देता था बस, जितना सुनाई देता था, ठीक है, आकाशवाणी के द्वारा, ठीक है। अगर एक पत्र में पते के साथ किसी का नाम ना हो तो क्या पत्र ठीक जगह पर पहुँच पाए जाएगा? नहीं पहुँच पाएगा, सिंपल सी बात है। नाम ना होने से क्या समस्या आ सकती है? आपको बताना है कि नाम ना होने से क्या समस्या आ सकती है। कि अगर नाम नहीं होगा तो पते में तो हम पहुँच, पता चला हमने पते में चलेगा, पता चला उसी एक बिल्डिंग है बहुत बड़ी जैसे शहरों में, तो वहाँ तो इतने सारे घर होंगे, इतने सारे रूम होंगे, किसके वहाँ देंगे ना। पैदल हरकारों को किस किस तरह की दिक्कतें का सामना करना पड़ेगा, आपको मैंने बताया चैप्टर में कैसे पैदल हरकारे उनको बहुत किलोमीटर चलना पड़ता था और उनको डाकू, ठीक है, जंगली जान, जानवरों, लुटेरों से अपने सब डाक टिकटों और अपने आप को बचा के चलना पड़ता था। अगर तुम किसी को चिट्ठी लिख रहे हो तो पते में यह जानकारी किस क्रम में लिखोगे? गली मोहल्ले के नाम, घर का नंबर, राज्य का नाम, खंड का नाम, कस्बे, जनपद में लिख, आपको नीचे लिखना है, ठीक है। इसमें तो सबसे पहले आप क्या करोगे, घर का नंबर लिखोगे, ठीक है, क्या लिखोगे, घर का नंबर सबसे पहले, फिर गली, फिर गली मोहल्ले का नाम आएगा आपका, फिर आपको क्या आएगा, खंड का नाम, नहीं सॉरी, हाँ खंड का नाम आएगा, फिर राज्य का नाम आएगा, सॉरी सॉरी सॉरी, फिर से करेंगे, ठीक है, फिर से देखते हैं इसको। सबसे पहले क्या आएगा, घर का नाम, नंबर, ठीक है, उसके बाद गली मोहल्ले का, घर के बाद गली मोहल्ला आएगा, ठीक है, उसके बाद शहर या गांव का नाम जिसमें उसमें रहते हैं, ठीक है, फिर आपका जनपद का नाम आएगा, फिर खंड का नाम आएगा, फिर राज्य का नाम आएगा, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा लास्ट में पिन कोड। अपने घर पर कोई पुराना पत्र लिखो, ढूंढो, उसे देख कर नीचे लिखे प्रश्नों का जवाब दो। पत्र किसने लिखा, लिखना है वो किससे लिखा, किस तारीख को भेजा, यह पत्र डाकखाने तक में तथा किस तारीख को पहुंचा, यह उत्तर तुम्हें कैसे पता चला, ठीक है। चिट्ठी भेजने के लिए आमतौर पर पोस्ट का अंतर्देशीय पत्र लिफाफा इस्तेमाल किया जाता है। डाकघर जाके इनका मूल्य पता करो। पोस्ट कार्ड कितने का मिलेगा आपको? पाँच से दस रुपये का, बीस रुपये का ऐसे कुछ मिल जाता है, ठीक है। अंतर्देशीय पत्र और लिफाफा सब आज से सस्ता ही मिल जाएगा आपको, पाँच दस पंद्रह बीस में आपको सब मिल जाता है, ठीक है। डाक टिकट इकट्ठा करो, एक रुपये से लेकर दस रुपये तक के डाक टिकटों को क्रम में लगाकर कॉपी में चिपकाओ। आपको डाक टिकट इकट्ठा करने। शब्दकोश, नीचे शब्दकोश का एक अंश दिया गया है जिसमें संचार शब्द का अर्थ भी है दिया गया है, ठीक है। संचार और संगीत का दिया है, इसे आप पढ़ लीजिए। संगीत जानने वाला संगीत की कला में निपुण। बताओ कि कौन सा अर्थ पाठ के संदर्भ में ठीक बैठता है। आपको बताने क्या अर्थ है पाठ के संदर्भ में, मतलब पाठ के संदर्भ में कौन सा अर्थ सही बैठता है, ठीक है। इस पन्ने को ध्यान से देखो और बताओ कि शब्दकोश में दिए गए शब्दों के साथ क्या क्या जानकारी दी गई है, ठीक है। ऊपर हम एक बार शब्दकोश को देख ही लेते हैं। संगीत जानने वाले संगीत की कला में निपुण। जमा करना, संग्रह, जमा करना, इकट्ठा करना, एकत्रित करना, संचय, दीप प्रज्वलन। आजकल पक्षियों की पंखों का संग्रह करने में लगा, इकट्ठी की गई चीज़ों का समूह, ठीक है। संचार, किसी संचार को दूर तक का बहुत से लोगों तक पहुंचाने की क्रिया या प्रणाली, कम्युनिकेशन। ऊँट, टेलीफोन, टेलीविज़न, सैटेलाइट आदि माध्यमों से दुनिया के आज छोटी हो गई है, ठीक है। किसी चीज़ का प्रवाह, चलना फिरना, जैसे शरीर में रक्त का संचार, विद्युत का संचार। चलिए ये आपका चैप्टर ये वाला फिनिश हो चुका है, ठीक है। चिट्ठी का सफ़र। Have a good day.